अगर आप पास Motorola H55G phone है तो इस phone में आज हमों को बताने वाले हैं कि यहाँ पर आप किसी भी app को अगर lock करना चाहते हैं यानि app lock लगाना चाहते हैं तो कैसे लगा सकते हैं यहाँ पर कोई inbuilt app lock आपको नहीं मिलता है इसलिए आपको क्या करना अपना play store open करना है और यहाँ search व वाला SP soft जो लिखा हुआ है इसको आपको install कर लेना है app lock fingerprint दिख रहा है और यह play store पर आसानी से मिलूग आता है secure भी है इसको आपको install कर लेना है उसके बाद इसे open करना है open करने के बाद allow पे click करना है और यहाँ पर कोई भी आपको pin बना लेना है चारंकों का तो देखिए हम चारंकों का pin बना लेते हैं सही का निसान दिख रहा है इस पर आपको click कर देना है फिर इसको confirm कर देना है दुबारा डालके और सही निसान पर click कर देंगे आप इससे fingerprint आप लगाना चाहते है साथ में ही तो आप yes पर click कर देजेगा और यहाँ देखिए app lock open हो चुका है आप क्या करना है आपको plus का icon दिख रहा है plus वाला icon पर click करेंगे जो भी app को आपको lock करना है उस app को हम यहाँ पर देखे से chrome को lock करना है तो हम chrome को इस तरीके से lock कर देंगे अब यह plus का icon दिख रहा है इसको क्या करना है आपको plus पे 받고 करना है और यहां पर ok करेंगे उसके बाल दिखें यहां पर मिलेगा आपको Air Block Not Allowed यहां पर आपकोramosक करना है और इसको Nahalons Allowed इस पर फिर से कट्बेंगे और यह वहला option भी crush now कर देंगे बस आपको ok करदेना है और Enough पर क्लिक करना है जो आपका एब लॉक है वो लग चुका है आप कितनी भी एब को एक बार में लॉक कर सकते हैं आप देखिए आपको दिखाते हैं जैसे एक रोम को खोलेंगे तो यहां पर देखिए यह यहां तो फिंगर पिंट मागेगा या फिर आपका पासवर्ट लगेगा तो इस तरीके से आप air block लगा सकते हैं